हम उसे स्वीकार करेंगे।
एक बार फिर एक मॉरल विक्ट्री की तरफ बढ़ रहे हैं कि उनका वोट शेयर बढ़ा, उनके मुद्दे लोगों को पसंद आए, सीट नहीं मिली तो क्या हुआ?
मुझे लगता है कि exit poll से।
देखिए, राजकुमार भाटी जी ने कहा कि इन्होंने जो मुद्दे उठाए उस पर ये अड़े रहे, अड़े नहीं रहे। इनकी कई रैलियों में इनके कई कार्यकर्ता खंभों पे टेंट के ऊपर चढ़े रहे और इतना ही नहीं रहा, वो तिरपाल इरपाल फाड़ के उसके ऊपर अड़े रहे। और हकीकत ये हो रहा है कि इनकी पर्ची पर्ची जो है वो फाड़ने की नौबत आ गई है। वस्तु स्थिति ये है कि ये कह रहे हैं मुद्दे की बात उठाई, तो मैं विनम्रता से कहना चाहता हूं, ये वोट जिहाद का मुद्दा किसने उठाया था? उत्तर प्रदेश में कहावत होती है, पूरे उत्तर भारत में कहावत है, खुला खेल फर्रुखाबादी। तो भैया फर्रुखाबाद के कैंडिडेट ने वोट जिहाद जिहाद का मुद्दा उठाया, तो फर्रुखाबाद ने ही आपका खुला खेल फर्रुखाबादी कर दिया कि अंदर की स्थिति क्या थी। बाकी चुनाव गुजर गया, मैं बार बार उस बात को नहीं कहना चाहता, पर मैं विश्लेषण की दृष्टि से एक बात कहना चाहता हूं। सपा की यदि आपके इसमें ग्यारह सीटें दिखाई दे रही, हमारे हिसाब से तो ऐसा नहीं होगा, हमारी सीटें बहुत ज्यादा आने वाली हैं इससे, मगर कांग्रेस उनके लिए लाइबिलिटी नहीं, एसेट रही है। अगर सपा का वोट बैंक एम वाई है तो एम के पार्ट पर कांग्रेस एक एसेट है, वाई के पार्ट पे लाइबिलिटी है, तो थोड़ा बहुत तो गम सहना ही पड़ता है। और अगर वो एम फैक्टर नहीं होता जोड़ने वाला, तो मात्र एम यानी मध्य प्रदेश के चुनाव में जो एक दूसरे को चालू पार्टी और चिरकुट पार्टी कह रहे थे, यूपी में एक दूसरे के साथ आए तो उसी फैक्टर की वजह से आए। तो मैं मानता हूं कि यदि आपके सर्वे में यह दिखाई पड़ रहा है तो वो भी थोड़ा उसी वजह से है। तो समाजवादी पार्टी को भी कांग्रेस को धन्यवाद देना चाहिए कि वो कोई अगर कहीं पर ठीक ठाक लड़ाई में नजर आएंगे तो उसमें कांग्रेस का भी योगदान है। हाँ, मगर कांग्रेस के पार्ट पे आप देखिए चार प्रतिशत वोट का मतलब दर्शकों को पता होना चाहिए, किसी राज्य में छह प्रतिशत वोट यदि होता है तब उस राज्य में उस पार्टी की रिकग्निशन मानी जाती है। राष्ट्रीय दल होने के लिए होता कम से कम चार राज्यों में आपके छह प्रतिशत से अधिक वोट हो। कोई कैंडिडेट लड़ता है अगर छह परसेंट से कम वोट होता तो जमानत जब्त मानी जाती है। यानी अगर उत्तर प्रदेश को एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के रूप में देखें तो सपा के साथ मिलने के बावजूद उनकी जमानत जब्त है। ये कांग्रेस के लिए एक बहुत गंभीर बात है। और बाकी मैं एक बात और कहूंगा जो अभी सभा ने कहा था, सभा उत्तर प्रदेश को बहुत अच्छे ढंग से समझती है, मैं भी इनको अठारह उन्नीस साल से देख रहा हूं।
संजय झा, संजय झा जवाब दीजिए। डॉक्टर sudhanshu trivedi ने दुखती हुई रग पर हाथ रख दिया।
एक लाइन में कह दूं, इस चुनाव ने एक और बात बताया नाविका जी, एक लाइन में बोल दूं, आ, मैं नाविका जी एक लाइन और बोल दूं, इस
आ, नाविका जी, मैं संक्षेप में इतना ही कहना चाहूंगा कि कांग्रेस पार्टी का
अच्छा sudhanshu जी,
चुनाव ने एक और नई बात बताई है।
जो भी वहां पर जो संगठन है वो हमेशा से निर्बल रहा है, कम से कम
sudhanshu जी अपनी लाइन खत्म कर रहे हैं, दस, दस सेकंड
नहीं, एक लाइन
20-30 साल।
दे देते हैं।
और कह दूं संजय झा जी, एक लाइन आ, संजय झा जी मैं एक लाइन पूरी कर लूं उसके बाद आप बोलिएगा।
हाँ हाँ बोलिए। हाँ हाँ।
इस चुनाव ने एक बड़ी मजेदार बात कही, इसने लेफ्ट को राइट और राइट को लेफ्ट कर दिया। हम बचपन में सुनते थे कि वामपंथी ये कहते थे कि साहब गरीब एक जाति होती है, सिर्फ दो ही वर्ग हैं, अमीर और गरीब, और धर्म एक अफीम है। तो अब हम देखने लगे कि वामपंथी विश्लेषक बैठ के जातियों के नाम गिनाते हैं और फिर बताते हैं ये जाति उस तरफ, वो जाति उस तरफ, और उनको इस बात से अदावत होती है जब प्रधानमंत्री कहते हैं गरीब एक जाति है। और पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की फुरफुरा शरीफ जैसी पार्टी के साथ गठबंधन करते हैं। ऑन द कॉन्ट्रेरी, जिसको हमारे ऊपर आरोप लगाते थे कि हम हिंदुत्व की राजनीति करते हैं, हम कहते हैं गरीब है और वो कहते हैं गरीब नहीं जाति है। तो मुझे लगता है जो चरित्र में बदलाव दिखा है लेफ्ट के, वो भी इस चुनाव का एक, एक चीज है जो विश्लेषक लोग, अब हर्षवर्धन जी वगैरह विश्लेषक हैं और संजय झा जी भी सस्पेंडेड तो हैं मगर विश्लेषक भी हैं, मैं उनको मानता हूं वो विवेकशील व्यक्ति हैं। तो मुझे लगता है वो विवेक से इस बात को जरूर देखेंगे कि ये लेफ्ट राइट करते हुए ना लेफ्ट के रह गए ना राइट के रह गए।
संजय झा जी, संजय झा जी, अब तक 323 सीटें गिनी जा चुकी हैं, उसमें 219 NDA की, इंडिया गठबंधन एक साथ मिलकर 80 पर है। अब मैं पूछना चाहती हूं, चुनाव से पहले हमने बहुत डिबेटें की हैं, आप हर बार कहते थे कि इस बार देख के रखना बीजेपी जो है एकदम ट्राउंस हो जाएगी, कम से कम EXIT POLL में ऐसा तो नहीं दिख रहा, क्या कहेंगे आप?
नाविका जी देखिए, मेरा पूरा विश्वास है कि जब चार तारीख को जब हकीकत में हम लोग देखेंगे कि चुनाव के नतीजे क्या हैं, जो ईवीएम में अभी बैठे हुए हैं, जिनके आंकड़े हम लोग सब उसके उस दिन हम लोग उसके बारे में बातचीत करेंगे, तो वो आज का जो भी EXIT POLL के जो नंबर्स आ रहे हैं उससे अलग होगा। और इंडिया अलायंस के लिए अब कितना आगे बढ़ेगा मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं इतना ज़रूर, मेरा अभी भी विश्वास है कि इंडिया अलायंस का प्रदर्शन बहुत ही बेहतरीन होगा। और मैंने, मेरी भविष्यवाणी यही होगी कि हंग पार्लियामेंट होने वाला है, क्योंकि देखिए इस चुनाव में किसी एक शख्सियत पर
अच्छा, अब आप हंग पर तो आ गए, अभी तक तो अभी तक तो दो सौ पचानवे बोल चुके हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, EXIT POLL तक आप हंग पार्लियामेंट में आ गए हैं हर्षवर्धन त्रिपाठी जी। इस रेट पे चले तो अभी तो मैंने महाराष्ट्र नहीं देखा, पंजाब दिखाने वाली हूं, हरियाणा दिखाने वाली हूं, शायद तब तक
नहीं, ये तो मैंने पहले भी कहा था, तमिलनाडु।
हसरतें हंग तक आ गई।
ये हंग से कहां जाएगा?
लेकिन नाविका जी, मैंने हंग पार्लियामेंट तो चार बजे कहा था इस EXIT POLL के पहले, तो मैं अपना राय नहीं बदल रहा हूं, मेरा नजरिया वही है।
तो, तो संजय झा, कल की डिबेट से आज की डिबेट में आप फुल मेजॉरिटी से हंग पर आ गए। चलिए EXIT POLLS को बख्श देती हूं, लेकिन <laughs> अब तक फिर क्या मुंगेरी लाल के हसीन सपने थे हर्षवर्धन त्रिपाठी जी?
देखिए नविका जी, कल भी हम लोग जब बात कर रहे थे और आप इसके पहले भी एक आंकड़ा आप पूछे तो मैंने बहुत साफ कहा था कि मुझे 375 टू 400 NDA दिख रहा है, और ये आपके साथ भी बातचीत में मैंने कहा, उसके अलावा भी मैंने कहा। देखिए, कोई भी चुनाव, और मैं एक शब्द का इस्तेमाल करता था तो मुझसे कई लोग कहते थे कि कॉन्ट्राडिक्टरी आप क्यों बोल रहे हैं, मैं कहता था ये साइलेंट वेव का चुनाव, शांत लहर का चुनाव। और मैं उसको उदाहरण से भी समझाता था कि जब कोई बहुत बड़ी नहर होती है, नदी होती है, तो एक समय के बाद उसका जल स्तर लोग कहते हैं कि अरे ठीक है, उसके बगल से डर नहीं लगता, और छोटी नहर में भी पानी अचानक आ जाए तो लोग कहते हैं उधर ना जाओ भैया, बह हो जाओगे। तो ये जो स्थिति है, मुझे लगता है कि पूरे देश में लंबे समय के बाद एक किसी नेशनल पार्टी को इस तरह से समर्थन मिल रहा है, दक्षिण से उत्तर तक, पूरब से पश्चिम तक। और ये जिसको हम कहते हैं ना कि देश की लीडरशिप पर नरेंद्र मोदी ब्रांड इस बार और मजबूत हुआ है। और उत्तर प्रदेश को लेकर एक बात मैं जरूर कहूंगा, देखिए एसेट लाइबिलिटी क्या है वो तो जब एक दूसरे को सीटें दे रहे थे तभी तय हो गया था। मेरा यह मानना है कि जो आंकड़े दिख रहे हैं इसका दोष भारतीय जनता पार्टी का है। भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में 14 और 19 के मुकाबले वर्स्ट कैंडिडेट सिलेक्शन किया है। नविका जी, मैं इसको बहुत पहले भी मैंने कहा था कि 15 से 17 सीटों पर भाजपा ने जो प्रत्याशी चुने हैं ये मोदी जी अपने कांधे पे खींच के वहां ले जा रहे हैं, इसलिए मुझे कोई आश्चर्य नहीं हो रहा है। फिर भी मुझे लगता है 70 के आसपास का आंकड़ा भारतीय जनता पार्टी का रहेगा, जो 2014 में हुआ था, लगभग उसी के आसपास उत्तर प्रदेश में जाने वाले हैं।
तो बिल्कुल वही छियासठ से सत्तर तक का हमने बताया है। अब महाराष्ट्र।